हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। Edu teria current affairs हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। Edu teria में जो भी इम्पोर्टेंट होना था वो हो चुका है, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर थे ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। मैं बता देता हूँ एक बार कौन कौन डिस्कस कर चुके हैं। जो पहला फर्स्ट सेकेंड थर्ड हो चुका है, उसके अलावा फोर्थ चैप्टर हो चुका है, फिफ्थ चैप्टर हो चुका है, सिक्स सेवेंथ एट, उसके बाद नाइन्थ चैप्टर हो चुका है। ये चैप्टर टेंथ होना बाकी है, टेंथ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमको करना है। टेंथ क्यों? क्योंकि टेंथ में ये बताया गया कि किस एग्जाम में क्या-क्या क्वेश्चन आए हुए हैं करंट अफेयर से। उसका जीआई टैग वाला हो चुका है, इंपॉर्टेंट डेज। तो अभी हम किस क्या करेंगे, जीआई टैग डिस्कस कर लेते हैं, important days, storm and cyclone, state assembly और covid vaccine, important mission, various operation, ये यानी 11 से लेके 17 चैप्टर तक हम अभी करेंगे। मेजर रिपोर्ट ऑलरेडी हो चुका है, ये सब ऑलरेडी हो चुका है। और उसके बाद वाले वीडियो में important official appointment, president, prime minister, major death, ये करना है, सेकंड वीडियो में हो जाएगा। उसके बाद अगले वीडियो में क्या होगा, मिलिट्री एक्सरसाइज, मेजर इंडेसेस और इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम, ये थर्ड वीडियो हो जाएगा। और उसके अलावा फोर्थ वीडियो में major upcoming national conference, major national conference, major international conference, ये हो जाएगा फोर्थ वीडियो में। उसके बाद हमारा एक और वीडियो आएगा जिसमें चीफ मिनिस्टर, गवर्नर, यूटी के और 17वीं लोकसभा के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ये फिफ्थ वीडियो में। और major scheme of central government and state government इस सिक्स वीडियो में। सेवेंथ वीडियो में क्या आएगा, major campaign app portal initiative, ये सिक्स्थ में। और बुक्स और brand ambassador seven, eight video में। अभी टोटल एट वीडियो है, यानी फोर डेज हम लोग को अभी ये लगेगा, ठीक है। तो चलिए हम शुरू से अब करते हैं जो भी बचा हुआ है। अगर कोई डाउट हो तो आपको नंबर है ही, उस पर टेक्स्ट करना है आपको। चलिए शुरू करते हैं। ये ऑलरेडी हमारा हो चुका है, बजट हो चुका है और इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल हमने डिस्कस कर लिया, वेरियस ये डिस्कस कर चुके हैं, कर चुके हैं। ध्यान से बस सुनना, आपको वॉइस पे ज़्यादा फोकस करना है। ये हो चुका है। हाँ, करंट अफेयर से हम लोग डिस्कस करते हैं क्योंकि इससे पहले का हो चुका है। करंट अफेयर्स जो वेरियस एग्जाम में आया उसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले यूपीपीसीएस में जो एग्जाम हुआ था 2023 में, आप इससे ये पता कर सकते हो किस टाइप के क्वेश्चन को हमें फोकस करना है, किस टाइप के हमें फोकस करना है। पहला क्वेश्चन आया था, देखो यूनियन बजट से क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं। पहला क्वेश्चन यूनियन बजट से आया था, कितने skill India international centre, centre setup किए गए। Skill India international centre setup किए गए हैं अलग अलग स्टेट में।
कितने किए गए टोटल? तीस को। और याद रखना स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर नाम से ही पता चला स्किल देने के लिए, और ये यूथ के लिए होगा। अगल, अगला क्या है, एक किताब के बारे में क्वेश्चन आ जाता है, स्पेयर, यानी फॉरेन का भी कोई बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट किताब होगा उस पर आ जाएगा, यानी स्पेयर प्रिंस हैरी। इसके अलावा कोई भी देश अगर कोई मिलिट्री टाइप का कोई करता है बिल्कुल यूनिक या, या बहुत थोड़ा सा प्रोग्रेसिव स्टेप टाइप के, जैसे यहाँ पे ताइवान सरकार ने क्या किया था कि एक साल का मिलिट्री सर्विसेज मैंडेटरी कर दिया था। कोई भी इंसान अगर जन्म लिया है एक जनवरी 2005 के बाद, उसको एक साल का मिलिट्री सर्विसेज मैंडेटरी है, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद पोप बेनेडिक्ट, क्योंकि और इम्पॉर्टेंट पर्सन के डेथ से कैसे क्वेश्चन बनता है देख लें। सबसे पहले पूछे हुआ क्या उनका नेटिव स्टेट जर्मनी है, और ये पहले पोप बने थे जो छः साल में पहली बार रिजाइन किए थे, ठीक है। और आज तक मतलब पिछले 600 साल में कोई भी पोप ने रिजाइन नहीं किया था। तो यानी कोई पर्सन अगर डेथ होता है उससे क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उसके नेटिव प्लेस और उनके इंपॉर्टेंट जो उन्होंने स्टेप चला है वो पूछा जा सकता है। उसके अलावा अगर कोई एयरलाइन लाइक जैसे कोई इंपॉर्टेंट क्रैश वगैरह हुआ है, एयरलाइन क्रैश हुआ था नेपाल में, वो पूछ देता, एयरप्लेन नाम पूछ दिया था, तो आप इस ये समझ सकते हो कि नाम पूछ देगा। उसके बाद मिलिट्री एक्सरसाइज, अब क्या है मिलिट्री एक्सरसाइज आपको हर देश का नहीं पूछेगा। रिसेंटली आप देखो जैसे यूके यूएसए का बहुत बार पूछ चुके हैं तो वो अब नहीं पूछते हैं। यूएसए, यूके, यूके सॉरी यूएई और सऊदी अरेबिया वाला पूछ पूछे थे अभी कुछ समय पहले। और ये इंडिया में पूछा गया है, इंडिया में जो हुआ था सुदर्शन प्रहार मिलिट्री एक्सरसाइज, ये राजस्थान में हुआ था। World wetland day important day theme पूछ लेते हैं। उसके अलावा मिड डे मील स्कीम को रीनेम किया गया है, ये कब किया गया है? पीएम पोषण योजना नाम रखा है 2021 में। उसके बाद जननी सुरक्षा योजना ऑब्जेक्टिव, यानी स्कीम का क्या पूछ रहे हैं, ऑब्जेक्टिव पूछ रहे हैं। स्कीम का objective reduction of maternal mortality rate and neonatal mortality rate, ये पूछ दिया। उसके बाद देखो ये फिर से आ गया बजट पे कि बजट में जो एलोकेशन हुआ है, बजट में एलोकेशन हुआ है वो कैसे हुआ है, कि यहाँ पे बोल रहा है कि मनरेगा में क्या किया गया है, हाईएस्ट परसेंटेज ऑफ रिडक्शन और रिकॉर्ड किया गया है, ये भी गलत है। और जल जीवन मिशन में क्या किया है, हाईएस्ट परसेंटेज इंक्रीज किया गया प्रीवियस ईयर के हिसाब से, तो इन, ये इंक्रीज किया, ये सही है। तो यानी देख लो बजट में एलोकेशन भी पूछ लेते हैं, जैसे आपको मिनिस्ट्री वाइज याद रखनी दिया हुआ है एडुटेरियम अच्छे से, मिनिस्ट्री वाइज। उसके बाद ये दिया हुआ है किस इंफ्रास्ट्रक्चर में सबसे ज़्यादा पैसा खर्चा हुआ, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रख लेना। उसके बाद ये भी प्रोग्रेसिव स्टेप हुआ है कि स्मोक फ्री कब तक हो गया, कौन सा देश स्मोक फ्री होना चाहता है बिल्कुल अपने अगले जनरेशन को 2025 तक, न्यूजीलैंड। उसके बाद किताब देखो, दो किताब से क्वेश्चन आया ना, ये किताब क्यों इंपॉर्टेंट है, बीमल जलान जी ने लिखा है, हमारे आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, for from dependence to self reliance. उसके अलावा S D G, S D G के सारे गोल आप थोड़ा सा बस गोल मेन मेन सत्रह पॉइंट याद कर लो, उससे क्वेश्चन एक बनेंगे ही बनेंगे। उसको आप करंट अफेयर्स बोलो, स्टैटिक बोलो, लेकिन वो आप बिल्कुल आपको होना चाहिए, ठीक है ना। तो स्पेस रिसर्च इसका पार्ट नहीं है, ये आप गेस भी कर सकते हो कि इस, ये क्योंकि एस डी जी आम आदमी वालों के लिए ना है। अगला गति शक्ति योजना, गति शक्ति योजना इस पे क्वेश्चन आया है, ठीक है। और इस पे किस इंजन के बारे में क्या क्या किस किस फील्ड में ग्रोथ हुआ उस पे पूछा जा सकता है, और लॉन्च कब हुआ उस पे पूछा जा सकता है। तो गति शक्ति योजना आप देख सकते हो क्या आया, गति शक्ति योजना के बारे में क्वेश्चन क्या आया ये। तो आप देख रहे हो कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। और उसके बाद देखो इन रैंकिंग में पूछ लेते हैं, इंडिया की रैंकिंग पूछ लेंगे, इंडिया के रैंकिंग, जैसे इंडिया के रैंकिंग यहाँ पे पूछ रहे हैं ग्रीन हाउस गैसेस में इंडिया की रैंकिंग इमिशन में कितने हैं, दसवां है। उसके अलावे यहाँ पे स्कीम आते हैं और स्कीम कौन से साल में आती है ये पूछ लेते हैं। तो जैसे correctly not correctly match, interest subsidy scheme 2017 में आया था, संसद आदर्श ग्राम योजना 2014 में आया था, और दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना ये 2014 में आया था, but Shyama Prasad Mukherjee urban mission ये 2015 में नहीं आया। तो, तो ये इससे आप देखो, आप ये मैं यहाँ पे ये नहीं कि यहाँ पे मैं टॉपिक करा रहा हूँ, मैं बस ये बता रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन आते हैं। इंडियन बायोलॉजिकल डेटा सेंटर ये किस किस स्टेट में सेटअप हुआ, कोई क्योंकि अच्छा सेंटर है ना, जरूरी सेंटर है, ये हरियाणा में सेटअप हुआ। निसार सेटेलाइट ये बहुत बहुत घिसा पेटा क्वेश्चन है, इसरो और नासा ने। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो आई थी उसमें इंडिया की रैंकिंग पूछ रही है, तो इंडिया की रैंकिंग क्या हो रही है, ड्रॉप किया है 130 से 132 में गई है, ठीक है ना। ये आपसे कॉमन सेंस के पूछा है कि 130 से 32 गई तो उसको ड्रॉप करेंगे कि इंक्रीज बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद जी फिर से आ गया बजट पे कि कितना फिस्कल डेफिसिट स्टेट को अलाउड है। एफ आर वी एम जो है ना, एफ आर वी एम, उससे क्वेश्चन आ जाता है कि 2025-26 तक सेंटर को अलाउड है 4.5% और स्टेट को अलाउड है कितना, 3.5% बाई 2023-24, और स्टेट को उसमें से भी 0.5% कहाँ कहाँ करना है, पावर सेक्टर से रिलेटेड। उसके अलावा यहाँ पे देखो कोई इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सीन होगा इंटरनेशनल लेवल पे, उससे क्वेश्चन आ जाएगा। जैसे नदीम जहावी, ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनक ने फाइनेंस मिनिस्टर को हटा दिया नदीम जहावी को टेक्सास स्कैंडल के लिए। उसके अलावा फिर से बजट वाला क्वेश्चन आया, मैंने बोला ना स्कीम वाइज एलोकेशन पूछ रहा है, मिनिस्ट्री वाइज एलोकेशन पूछ रहा है, और एक और दिया है कोई, वो आप ध्यान रख लेना।
उसके बाद लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट जो फरवरी में बना वो तुमकुर कर्नाटका में। उसके बाद फिर से बजट, देखो बजट से चार पांच क्वेश्चन आने ही आने हैं, चाहे आप बीपीएससी की बात करो, यू, UPPCS की बात करो। उसके अलावा, जी ट्वेंटी का लोगों की बात करें तो लोटस विथ सेवन पीटल्स इस बार के लिए इंपॉर्टेंट है। सेवन का मतलब है seven continent. INS Vagir से रिलेटेड क्वेश्चन है। व्हिच स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन ये इंडक्ट किया गया इंडियन नेवी, नेवी में, आईएनएस वागीर, बागसीर भी अब एडॉप्ट कर लिया गया इंडक्ट। व्हिच किस कंट्री ने अनाउंस किया है कि वो ब्रिटिश मोनार्की का करेंसी नोट से हटा देंगे, ये ऑस्ट्रेलिया ने बोला है। फिर सोशल प्रोग्रेस एक इंडेक्स रिपोर्ट से आएगा क्वेश्चन, ठीक है। टॉप थ्री स्टेट प्लेस में कौन कौन है, पौंडीचेरी, लक्षद्वीप और गोवा। ऑथर यानी देख लो दो ऑलरेडी किताब आ चुका है क्वेश्चन, लेकिन तीसरा आया क्योंकि अगर ऐसा किताब जिसको अवार्ड मिला है लाइक साहित्य अकेडमी अवार्ड, कोई भी अवार्ड, ठीक है ना, युवा वाला कोई अवार्ड है वो मिला है, तो वो वाला बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है। और राइटर मैंने राइटर पूछेंगे आपसे, याद रखें। एससीओ फिल्म फेस्टिवल से रिलेटेड है और शंघाई कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया आपको पता ही है, और इतना बस ध्यान रखना है। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर, ये बहुत क्योंकि चुने गए थे नया, तो न्यूजीलैंड जो दिस जिस देश के साथ इंडिया का रिश्ता अच्छा है उसके आपसे पूछ लेंगे प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, जो हेड होंगे वो कि जहाँ पे प्रेसिडेंट हेड है, हेड ऑफ स्टेट है और हेड ऑफ गवर्नमेंट है वो पूछेंगे, और जहाँ पे prime minister head of government है वो पूछेंगे। First national centre for marine biodiversity ये जामनगर में है। और उसके बाद गोल्डन ग्लोब अवार्ड आपको पता है एम एम कीरावानी साहब को मिला। उसके बाद देखो यूपी एसएससी वन दरोगा वाला एग्जाम में देखो मेजॉरिटी क्वेश्चन आपको लिखेगा सीधा एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, national wild life action plan से रिलेटेड है कि इसके टेन कंपोनेंट है और ये थर्ड नेशनल एक्शन प्लान है, ये भी है। कूनो नेशनल पार्क में आपको पता है चीता री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट लाया। वर्ल्ड एलिफेंट डे कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया 2022 में, पेरियार में। C O P twenty seven conference कहाँ पे हुआ, इजिप्ट में हुआ। उसके बाद इंटर गवर्नमेंटल पैनल ने जो क्लाइमेट चेंज में कम की बात की वो कितना degree Celsius, minus one point one point five degree Celsius. और एक इंटरनेशनल ड्रॉट रेजिलियंस अलायंस, ये बीपीएससी में पूछा था, स्पेन के साथ सेनेगल ने किया। और सीओपी इंडिया ने अपना लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी दिया। आपसे पूछ रहा कौन सा गलत है, तो इंडिया ने क्या किया, 250 गीगावाट नहीं 500 अब कर दिया। देखो ये 400 इसमें किया था, बट सीओपी 28 में क्या कर दिया, 500 कर दिया। मिशन लाइफ तो आपको पता है, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट।
उसके बाद कार्बन क्रेडिट से पूछा गया है, इंट्रोड्यूस किया गया एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट के द्वारा। Carbon registry, India's first carbon registry क्या नाम है उसका, सी आर आई है। और father of ecology in India Ramdas Mishra, Ramdev Mishra. तो देख रहे हो क्वेश्चन कैसे पूछे उसमें। अब आया बीपीएससी का क्वेश्चन, क्या क्या पूछे हुआ है ध्यान रखना। खेलो, ये अभी मैं आपको नेशनल गेम करवा रहा था, उसमें तीन गेम्स लाइक योगासन, मलखम, ये सब नया नया ऐड हुआ, पूछेगा ही पूछेगा, क्योंकि वही क्वेश्चन पूछा है ना कि खेलो इंडिया वुमेन्स टूर्नामेंट जो हुआ पहली बार, उसमें कौन सा गेम ऐड किया गया, इंक्लूड किया गया है। Where was the Ganga water supply scheme inaugurated by chief minister Nitish Kumar? Bodh Gaya, ठीक है ना। Ganga water supply scheme inaugurate किया गया चीफ मिनिस्टर ने, चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार के द्वारा, ये कहाँ पे? बोध गया में। Which association और board announce equal pay for male and female players in October 2022? ये है बीसीसीआई ने किया। Which union ministry launch the youth 2.0 scheme in 2022? ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने किया। यूनियन मिनिस्टर ने लॉन्च किया यूथ 2.0 स्कीम 2022 में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर। ये यूथ इसके लिए है, जो राइटर है ना, यूथ राइटर, उसके लिए जो 30 साल से पहले वाले होते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कंप्लीट किया है mother tongue survey of India, mother tongue survey of India with field videography in how many language. देखो ये क्वेश्चन सब स्किप करने वाला होता है, अगर आपने किया है तो क-, मतलब इसमें कोई गेस वेस नहीं होता। 576 लैंग्वेज। एक कमेटी है जिसने गैस प्राइसिंग के बारे में किरीट पारेख कमेटी मैंने अभी बताया। 5 स्टार स्वच्छ भारत में 5 स्टार मैंने आपको बताया था, इसमें सभी है, इसके अलावा तिरुपति वगैरह भी है। और डोंगी पोलो एयरपोर्ट ईटानगर में। और food safety standard authority of India ने किसको फूड एनिमल डिक्लेयर किया है? हिमालयन याक को। श्रीनगर वाला तो हमने बता ही दिया था, पोस्ट पेमेंट बैंक है वहाँ पे, पोस्ट पेमेंट बैंक ने एक स्टेप चला है, लिटरेसी कैंपेन है, कैंप। गुवाहाटी वाला परम कामरूप जो, अ, सुपर कंप्यूटर है गुवाहाटी आईआईटी में है। उसके बाद सुखना लेक में आपको पता है अट्टी-, 80 एयरक्राफ्ट ने उड़ा, उड़ान भरी है। सितंबर में आपको पता है पोषण अभियान वाला जो महीना चला है। उसके बाद है ये देखो चाइना का जो टियांगोंग स्पेस स्टेशन है ना, उसका लास्ट मॉड्यूल जो भेजा गया उसका नाम है मेंटियन। उसके अलावा वो-, वोल्केनो आपको पूछ सकता है, वोल्केनो आया पूछेगा, एग्जाम्पल रख लो। उसके बाद ये आपको बुकर प्राइज मिला, सेवन मून्स ऑफ मौली अल्माइ-, माली अल्माइडा, ये श्रीलंकन, अ, है।
थीम ऑफ वर्ल्ड, देखो डे भी पूछा, थीम भी पूछा। और उसके बाद हिस्टोरिक न्यूक्लियर फ्यूजन सक्सेसफुली जो हुआ लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबोरेटरी में। कोलिंस डिक्शनरी परमाफ्रॉस्ट पूछ दे सकता है, ऑक्सफोर्ड का पूछ दे सकता है आगे। ये देखो ये उसमें भी पूछा है, इसमें भी पूछा है, सेम क्वेश्चन उठा के रखा है। न्यू होन्शू जापान में क्या हुआ, कंट्री का एम्बेसी, किस कंट्री के एम्बेसी ने जीआई टैग के लिए अप्लाई किया है। इक्विलस स्पेसक्राफ्ट जापान का ही है और ऑप्टिमस ह्यूमनॉइड रोबोट है। छत्तीसगढ़ पीसीएस में क्या पूछा गया है, आ, पूछ रहा है इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है। और इंडिया के टोटल विंड वाटर नहीं, ये कुछ ज़्यादा लिखा हुआ है क्योंकि टोटल हमारा, हमारा जो कैपेसिटी है ना, अभी हम कितना टारगेट रखे हैं, 500 गीगावाट टोटल रखे हैं। क्वाड के बारे में कुछ स्टेटमेंट है, क्वाड के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। 44 चेस चैंपियनशिप ओलंपियाड हुआ तो इस पर पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे देखो उसका FIFA under 17 women's world cup किस जगह पे हुआ, डी वाई पाटिल स्टेडियम में। उसके अलावा पद्म विभूषण के बारे में कौन सा करेक्ट है ये पूछा जा सकता है, ठीक है ना। और प्रेसि-, president's police medal for meritorious service award ये किनको मिला है, तो अवार्ड से भी क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। उसके बाद ये आपको पता है इसरो कोई अगर मिशन छोड़ रहा है तो प्लीज़ प्लीज़ उसका वो याद रखिए, जो लॉन्चिंग व्हीकल है वो याद रखना है आपको। और, अ, इंडिया जो होस्ट करा है जी ट्वेंटी, इस बार तो जी ट्वेंटी से क्वेश्चन आने के चांसेस है, G twenty S C O BRICS वगैरह से आने के चांसेस है ही। गीतांजलि श्री को इंटरनेशनल, तो देखो एक बुकर प्राइज है, एक इंटरनेशनल बुकर प्राइज है। क्वीन एलिजाबेथ के बारे में कौन सा सही नहीं है ये आपको बताना है। ये कुछ स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चन है। जी ट्वेंटी के बारे में दो क्वेश्चन आया, U P P C S J के बारे में क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये देख सकते हो आप, क्योंकि जुडिशियरी वाला है तो थोड़ा सा रिलेटेड है जुडिशियरी से, सब क्वेश्चन है। लेकिन ये देखो पहला क्वेश्चन क्या है, current vice president of Indian international court of justice Kirill Gevorgian, Kirill Gevorgian आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि ये 12/2 को हुआ था तो अभी भी पूछ सकता है। Surcharge has been imposed on long term capital gain, ये अब नहीं पूछेगा और ये भी नहीं पूछेगा क्योंकि योगा का वसुधैव कुटुंबकम वाला थीम आ गया नया सा, ये गीतांजलि श्री हो गया है। और ये डब्ल्यू एच ओ का ट्रेडिशनल मेडिसिन ग्लोबल सेंटर ये जामनगर में, व्योमित्रा डेवलप किया गया था इसरो के द्वारा। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का डेट याद कर लिए कब से कब तक है, 2021-22 से 25-26। उसके बाद बीकानोर कॉस्मोड्रोम इंडिया का first indigenously developed remote sensing satellite है, जिसका नाम है बैकोनोर कॉस्मोड्रोमा। उसके बाद स्माइल इनिशिएटिव, देखो इनिशिएटिव प्रोग्राम से पूछ ले रहे हैं। स्माइल है सोशल जस्टिस, मतलब वेगर वगैरह को हटाना, हेल्थ से रिलेटेड, ये सब थोड़ा सा डिस्कस कर लेना। यूनिसेफ स्कीम है ना, रिपोर्ट है सफरिंग इन साइलेंस, ये नाइजर के बारे में यूनिसेफ ने रिपोर्ट दिया था। चंद्रयान टू, चंद्रयान टू के साथ जो प्रज्ञान वगैरह नाम है, रोवर, प्रज्ञान रोवर, तो चंद ये पूछा जा सकता है क्योंकि चंद्रयान थ्री भी पहुंचने वाला है। ब्लू ओरिजिन, ब्लू ओरिजिन के मालिक का नाम तो पता ही, जे, जेफ बेजोस, अमेजन वाले। अमृत काल से रिलेटेड क्वेश्चन आप पूछ लिया है। क्रेडिट लिंक्ड गवर्नमेंट स्कीम जो स्कीम है ना उसका पोर्टल है जन सामर्थ्य पोर्टल, जन सामर्थ्य पोर्टल। भारत चलो भारत से जुड़ो, ये कैंपेन है, भारत चलो भारत से जुड़ो, जापान। उसके बाद world first nano urea plant, nano urea plant has been inaugurated by prime minister Narendra Modi, Gujarat में। डब्ल्यू एच ओ का ग्लोबल हेल्थ लीडरशिप अवार्ड आशा कर्मी को मिला, आशा कर्मी। रामपुर अमृत सरोवर वाला जो पहला तैयार हुआ था वो रामपुर यूपी में तैयार हुआ था। प्राण योजना आईआईसी बेंगलुरु ने। उसके बाद ये कुछ स्कीम है, राजस्थान टीटी, ये छोड़ सकते हो आप क्योंकि ये उतना ठीक है। तो बस, तो आप इससे कम से कम ये तीन एग्जाम से आप पता लगा लिए ना कि क्या क्या आ सकता है। Chhattisgarh PCS, UP PCS, Bihar PCS, ठीक है, इन सबसे आप पता लगा सकते हो कि क्या क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। तो इन क्वेश्चन से आप पता लगा लिया। उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे आगे जो बचा हुआ है ना वो डिस्कस कर लेते हैं। अगला वीडियो हमारा क्या आएगा कि वेरियस प्रोडक्ट जो कि जीआई टैग वाला प्रोडक्ट है, उसके अलावा ये आएगा न्यू डेज, डेज वाला आएगा, साइक्लोन वाला आएगा, स्टेट असेंबली वाला आएगा, और important vaccine, covid vaccine, important mission और वेरियस ऑपरेशन। एक वीडियो में ये सारा आ जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much. हमारे कोर्सेज परचेज करने के लिए दिए गए नंबर डिस्क्रिप्शन में सारे कोर्सेज के डिटेल है, आप मैसेज करना। Thank you.